स्वागत है प्यारे बच्चों, आज हम gagar में Sagar इस कविता का भावार्थ देखेंगे। यह कविता बिहारी जी ने लिखी है। बिहारी जी का जन्म सन पंद्रह सौ पचानवे के लगभग ग्वालियर में हुआ और मृत्यु सोलह सौ चौंसठ में हुई। बिहारी जी ने नीति और ज्ञान के दोहों के साथ साथ प्रकृति चित्रण भी बहुत ही सुंदरता के साथ प्रस्तुत किया है। सतसई बिहारी जी की एकमात्र रचना है। इसमें 719 दोहे संकलित है। सभी दोहे सुंदर और सराहनीय हैं। वे gagar में Sagar के समान हैं। प्रस्तुत दोहों में कवि हमें व्यवहारिक जीवन की अनेक नीतियों से अवगत करा रहे हैं। तो चलो बच्चों, कविता की शुरुआत करते हैं। या अनुरागी चित्त की गति समुझे नहीं कोई, जो जो बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्जलु होई। इन दोहों में कवि ने कहा है कि जो व्यक्ति कृष्ण से बहुत अधिक प्रेम करता है उसकी गति को कोई नहीं समझ सकता। वह जैसे जैसे कृष्ण प्रेम में डूबता जाता है वैसे वैसे उसका हृदय निखर कर निर्मल होता जाता है। सारी बुराइयां अच्छाइयों में बदल जाती है। घरु घरु डोलत दीन हवे, जुन जनु जाचतु जाई, दिए लोभ चश्मा चखनु, लघु पुनि बड़ो लखाई। इन दोहों के माध्यम से कवि हमें कहना चाहते हैं कि लोभी मनुष्य दीन बनकर घर घर में गिड़गिड़ाता फिरता है और जन जन के समक्ष हाथ फैलाकर याचना करता है। उसकी आंखों पर लोभ रूपी चश्मा चढ़ा रहता है, जिससे उसे छोटा मनुष्य भी बड़ा अर्थात धनवान जान पड़ता है। लोभ के कारण उसे यह ज्ञात नहीं रहता कि जिससे वह याचना कर रहा है उसमें देने का सामर्थ्य है भी या नहीं। कनक कनक तै सो गुनी मादकता अधिकाई, उही खाए बोराई जगू इही पाए बोराई। अब बच्चों, यहाँ पर बोराई का मतलब होता है पागल होना, यानी कि बोराना। यहाँ पर कवि हमें कहना चाहते हैं कि स्वर्ण में धतूरे से सौ गुनी अधिक मादकता होती है। धतूरा खाने से व्यक्ति को नशा हो जाता है, परंतु सोने को पाने मात्र से ही उसे नशा हो जाता है, अर्थात व्यक्ति को घमंड हो जाता है, वह अपनों से दूर होने लगता है, उसे अहंकार हो जाता है। गुनी गुनी सबके कहे, निगुनी गुनी न होतु, सुनियो कहूँ तरु अर्क तय, अर्क समान उदोतु। तो बच्चों, यहाँ पर निगुनी का अर्थ होता है जिसमें गुण नहीं है।
यहाँ पर कवि कहना चाहते हैं कि गुणों से रहित किसी व्यक्ति को यदि सारा संसार गुणी गुणी कहकर पुकारे तो वह गुणी नहीं हो जाता। आग के पेड़ को अर्क कहा जाता है, जो कि सूर्य का दूसरा नाम है, परंतु ऐसा कहने से आग से सूर्य के समान प्रकाश नहीं हो सकता। प्रकाश सूर्य से ही होता है, अर्थात जिसमें गुण हो वही गुणी कहलाकर सम्मान पाता है। नरकी अरु नल नीर की गति एकई करि जोई, जय तो नीचो हवे चले ते तो ऊंचो होई। यहाँ पर कवि कहते हैं कि मनुष्य और फुहारे के नल की एक ही दशा है। फुहारा जितना नीचे होगा उसका पानी उतना ही ऊपर तक जाएगा। इसी प्रकार व्यक्ति जितना विनम्र होगा वह उतना ही उन्नत और श्रेष्ठ हो जाता है। समाज में उसका मान सम्मान बढ़ जाता है। अति अगाधु अति ओथरो नदी कूप सरुबाई, सो ताको सागरु जहाँ जाकी प्यास बुझाई। तो बच्चों यहाँ पर अगाधु यानी कि अगाध और सरू यानी कि सरोवर। यहाँ पर कवि कहते हैं कि नदी, कुआं, सरोवर और बावड़ी चाहे अथाह जल से भरी हो अथवा उथली हो, अर्थात उसमें बहुत कम जल हो, प्यासे व्यक्ति की प्यास जहाँ बुझ जाए उसके लिए वही सागर है। प्यासे के लिए वह सागर व्यर्थ है जहाँ उसकी प्यास नहीं बुझ पाती। इसी प्रकार यदि बड़ा आदमी हमारे किसी काम न आए और छोटा आदमी समय पर हमारी सहायता करे तो वह छोटा व्यक्ति हमारे लिए सागर के समान है। बुरो बुराई जो तजे तो चितु खरो सकातु, जो निकलंक मयंकु लखी गने लोग उत्पातु। तो बच्चों यहाँ निकलंक का अर्थ होता है निष्कलंक और मयंकु का अर्थ होता है चंद्रमा और उत्पातु का अर्थ है मुसीबत यानी कि आफत। यहाँ पर कवि कहते हैं कि यदि बुरा आदमी बुराई करना छोड़ दे तो भी चित्त उससे डरता है। जैसे चंद्रमा को कलंक रहित देखकर लोग उपद्रव की आशंका करने लगते हैं। जब कोई बुरा व्यक्ति बुराई छोड़कर भला बन जाता है तब भी लोग यह सोचा करते हैं कि शायद उपद्रव करने के लिए शांत होकर योजना बना रहा हो। समय समय सुंदर सबे रूप कुरूप न कोई, मन की रुचि जेति जिते तित तेति रुचि होई।
इन पंक्तियों के माध्यम से कवि हमें कहना चाहते हैं कि यह समस्त सृष्टि प्रभु की रचना है। इसमें न कोई सुंदर है और न कोई असुंदर। ईश्वर की संपूर्ण सृष्टि ही सुंदरता से परिपूर्ण है। अपने अपने अवसर पर सभी वस्तुएं सुंदर लगती है। मनुष्य के मन की चाह जितनी होती है, उस समय उस वस्तु में उतनी ही सुंदरता दिखाई पड़ती है। तो बच्चों, इस कविता का भावार्थ यही समाप्त होता है। यह वीडियो देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नई वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए साथ में जो बेल आइकॉन दिया है उसे प्रेस करना ना भूलें।